हेलो दोस्तों, क्या भविश्य में मशीने स्रम को बदल देंगी ? नमस्कार दोस्तों, आज हम एक बहुती दिल्चस्प और महतुपूर्ण सवाल का जवाब जानने की कोशिश करेंगे क्या भविश्य में मशीने स्रम को पूरी तर सा बदल सकती है ? आज के आधनिक यूग में हम यहां देख रहे हैं कि मशीने और आटोमेशन का उप्योग हर छेतर में बढ़ रहा है हैक्टियों से लेकर क्रिशी तक हर जगह मशीने काम कर रही हैं लेकिन क्या यह सच में संभा हुएं कि मशीने हमारे समीकों की जगह पुरी तरह से ले लें मशीने निश्चित रूप से बहुत सारे काम को तेजी से और सचिकता के साथ कर सकती हैं उदारण के लिए मोबाइल फोन बैटरियों का उपादन जो की एक उच्छ मातरा और उच्छ गुण मत्तक की अवशकता होती है अब मुख्य रूप से मशीनों द्वारा किया जाता है क्या यह प्रक्रिया भी इंडिया के लेबल के साथ पूरी होती है जो चीनी उद्वक की दक्षता को दर्शाता है एपल जैसे प्रमुक ब्राण की बैटरियां भी इसी प्रक्रिया की तरह बनती है इन बैटरियों के निन्मान में मशीनों की महत्वपुन भूमिका होती है जिस गुणवत्ता और पादन दोनों को बेतर बनाया जा सकता है क्या इसका यह मतलब है कि मानव स्रमिकों की भूमिका समापत हो जाएंगी वास्तों में मशीने कई भौतिक और दोराय जाने वाले कामों को आसानी से कर सकती है लेकिन मानो समीकों की जुरुत कई छेत्रों में बनी रहेंगी जैसे के नुसंधान, विकास, निर्णा लेना और सम्विदन शिल्ता की अवशक्ता वाले कारियों में मानो बुद्धिमता और भावना की अहिम्यत होती है फिर भी हमें यह सोचना होगा और समझना होगा की तकनिकी का उदेश स्रम को पूरी तरह से बदलना नहीं है बलकि मानो और मशीन के बीच एक समनवाय स्थापित करना है भविश्य में हम देखेंगे कि कैसे मशीने और मानव मिलकर और अधिक प्रभावी तरीके से काम कर सकते हैं तो दोस्तों यह सही होगा कि मशीने स्रम को बदलने की दिशा में अग्रसर हैं लेकिन यहां पूरी तरह से नहीं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब कीजी धन्यवाद